Hello everyone, this is Lata Singh from SHRADDHA SMART EDUCATION. तो अभी हम करने वाले हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट नंबर 10। ये है आपकी क्लास फोर्थ फिफ्थ से। सो लेट्स बिगिन। इंग्लिश की वर्कबुक से है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, find the odd one out. इसमें से आपको ऑड वन फाइंड आउट करना है। तो ऑड वन क्या होगा आपको ये देखना है। देखिएगा मोबाइल, लैपटॉप, कंप्यूटर ये सेम होते हैं, ठीक है, तीनों ही इलेक्ट्रॉनिक गैजेट हैं। और यहाँ पे ये जो डायरी है हमारी, ठीक है, ये ऑड वन है। डायरी में हम पेन से लिखते हैं, तो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो होगा डायरी। इसी तरह से सेकंड वाला है आपका find the odd one out. इसमें भी आपको ऑड वन फाइंड आउट करने हैं। तो आप देखेंगे टेबल है, चेयर और सोफ़ा, ठीक है, ये तीनों ही फर्नीचर में आते हैं, काउंट होते हैं। और जो पेन है, पेन से हम लिखते हैं, तो ये पेन हमारा ऑड वन हो जाएगा, ठीक है। तो थर्ड फोर्थ वाले पे हम टिक कर देंगे इसमें, सेकंड के फोर्थ पे। अब नेक्स्ट देखेंगे थर्ड वाला question, the state tree of Rajasthan is. तो स्टेट ट्री कौन सा है राजस्थान का? तो ये होता है खेजरी। ओके, रोहिड़ा नहीं होता, बनियान ट्री नहीं होता, मैंगो नहीं होता, खेजरी ट्री। फोर्थ नंबर है आपका, what do you do first in the morning. सबसे पहले आप मॉर्निंग में क्या करते हैं? सबसे पहले आप स्कूल जाते हैं, डिनर करते हैं जो कि रात में किया जाता है, तो ये तो करेंगे ही नहीं। हैव लंच, लंच करते हैं, लंच भी नहीं करते सबसे पहले क्योंकि ब्रेकफास्ट होता है। वेकअप या फिर गो टू स्कूल, इन दोनों में से आप क्या करते हो सबसे पहले? तो सबसे पहले आप क्या करते हो? सबसे पहले आप वेकअप करते हो इन द मॉर्निंग, उठते हो, ठीक है। वेकअप मीन्स होता है उठना सो के। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fifth, complete the, these sentences using is am are. Is am are को यूज़ करके आपको ये सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है। ये हमारी हेल्पिंग वर्ब्स होती हैं, ठीक है। इज एम आर क्या है? हमारी हेल्पिंग वर्ब्स हैं, या फिर इनको ऑक्सिलरी वर्ब्स भी बोलते हैं। तो फर्स्ट है हमारा दे, ठीक है, दे प्लूरल है तो यहाँ पे हम आर लेके आएंगे। दे आर सिंगिंग, वे गा रहे हैं, मतलब उसमें बहुत सारे लोग आ जाएंगे, तो they are singing. I singular है तो आई एम टायर्ड, मैं थका हुआ हूँ। आई के साथ ऑलवेज एम का यूज़ होगा प्रेजेंट टेंस में। नेक्स्ट है सी, तो सी के साथ इज़ का यूज़ होगा। ही, सी, इट, या किसी का नेम अगर आता है, राहुल, अमन, सीता, गीता, तो वहाँ भी इज़ का यूज़ करोगे। सी इज़ हंग्री, वह भूखी है। नेक्स्ट हमारा है इसमें यू, यू के साथ आर का ही यूज़ होगा। यू आर इंटेलिजेंट, तुम इंटेलिजेंट हो। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। सिक्स है write the description for these pictures.
आपको ये जो पिक्चर दी गई हैं इनकी डिस्क्रिप्शन लिखनी है, ठीक है, इनके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ पे चिल्ड्रन हमें दिया गया है, हमें यहाँ अपने आप से लाइन ऐड करनी है। तो ये जो दो बच्चे बैठे हुए हैं ये क्या कर रहे हैं, मुझे तो खेलते हुए नज़र आ रहे हैं, आपको जो भी नज़र आ रहे हो वो आप अपने अकॉर्डिंग लिख देना। तो मैंने लिख दिया है यहाँ पे children are playing with toys, क्योंकि मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख नहीं रहा है, ये मे बी टॉयज़ है, ठीक है। तो बच्चे टॉयज़ के साथ खेल रहे हैं। फिर यहाँ पे ये, ये भी मुझे पिक्चर थोड़ा क्लियरली समझ में नहीं आ रही, लेकिन मुझे लग रहा है कि बबलिंग कर रहा है, जैसे बच्चे बबल्स फुलाते हैं ना वो, तो ये मुझे यही लग रहा है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया चाइल्ड इज़ ब्लोइंग बबल्स, बच्चा बबल्स उड़ा रहा है। Seven question, rewrite these sentences with correct punctuation. आपको करेक्ट, करेक्ट पंक्चुएशंस में ये सेंटेंस रीराइट करने हैं, दोबारा से लिखने हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे वेयर आर यू गोइंग, ठीक है, वेयर में डब्लू हमें सबसे पहले वर्ड जो होता है अल्फ़ाबेट हमें कैपिटल बनाना होता है। उसके बाद हम जब क्वेश्चन वर्ड है ये, ठीक है, तो यहाँ पे हमें क्वेश्चन मार्क लगाना होता है। तो ये गलत हो रहा है, तो यहाँ पे हम करेंगे सबसे पहले डब्लू को कैपिटल में बनाएंगे, कैपिटल लेटर में, वेयर आर यू गोइंग, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क, ये कंप्लीट हो गया। सेकंड, इस तरह से Jaya is going to meet Sushma. तो जब भी कोई नेम कहीं भी आ रहा होता है तो नेम में जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट होता है वो कैपिटल बनता है और लास्ट में से फुल स्टॉप नहीं है। तो यहाँ हम ऐसे ही करेंगे, Jaya is going to meet Sushma और फुल स्टॉप, ठीक है, एस सुषमा का कैपिटल बना दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, write three things that you do every day. तीन चीज़ें आपको यहाँ पे लिखनी है अपने बारे में जो आप एवरी डे में करते हो, मतलब रोजाना करते हो, प्रतिदिन करते हो। तो यहाँ पे I go to school daily, मैं स्कूल जाता हूँ daily. I do my homework, मैं अपना होमवर्क करता हूँ, ठीक है। And I brush my teeth, मैं अपने दांतों पे ब्रश करता हूँ। या फिर आई टेक बाथ, मैं नहाता हूँ। आई टेक ब्रेकफास्ट, मैं ब्रेकफास्ट लेता हूँ, ठीक है। आई, uh, कंप्लीट माई होमवर्क। इस तरह से आप कुछ भी यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग थ्री सेंटेंसेस लिख सकते हैं। तीन चीज़ें आपको बतानी है अपने बारे में कि आप क्या करते हैं एवरी डे। तो ये वर्कशीट आपकी कंप्लीट हो चुकी है। वर्क आपका फॉर्मेटिंग असेसमेंट जो कि है, अ, number 10। If you like this video please channel को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। Thanks for watching.